Capital smart city का मेन M-2 Motorway पे लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पे अपना Interchange Operational हो चुका है। वो क्या ऐसी रीजंस हैं capital smart city आने वाले दिनों में मेंबर्स को इसके बेनिफिट्स पास होंगे, किस तरह से पास होंगे और इसमें कितना टाइम लगेगा, आज की इस वीडियो में ये टॉपिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले capital smart city ऐसा वाहिद प्रोजेक्ट है पाकिस्तान में जिसका अपना ज़ाती dedicated interchange with its own name, यानी कि capital smart city के अपने नाम के साथ प्राइवेट इंटरचेंज होगा। ये पब्लिक इंटरचेंज नहीं होगा, एक हाउसिंग प्रोजेक्ट का ज़ाती इंटरचेंज होगा। इसका capital smart city के मेंबरान को क्या बेनिफिट पास होगा और कितना अरसा लगेगा इसका बेनिफिट पास होने में, इस वीडियो में मैं वो रीजंस दूंगा कि जिसकी वजह से आपको ये चीज़ अंडरस्टैंड करने में आसानी होगी कि इसमें ड्यूरेशन कितनी चाहिए और इसके साथ साथ वहाँ पे इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो रेज आएगा या इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो आप कह लें कि रिटर्न्स आएंगे उसमें कितना टाइम लगेगा, वो इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले capital smart city का Interchange Operational होने के बाद राइट now दोनों साइड एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट जो है वो बिल्कुल ऑपरेशनल है। वहाँ से कोई भी इंडिविजुअल जो capital smart city में प्लॉट होल्ड करते हैं वो एक पास लेके वहाँ पे जा सकते हैं और वहीं इंटरचेंज से एग्जिट लेके वापस इस्लामाबाद आ सकते हैं। सबसे बड़ी एग्जांपल मैं अपनी देता हूँ कि प्रीवियसली मेरे साइट पे रूटीन में एक महीने में तकरीबन तीन से चार विजिट्स होते थे। आज की डेट में एक हफ्ते में तीन से चार विजिट्स हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है? उसमें पचास से साठ किलोमीटर का डिस्टेंस कट होना रीज़न है कि आज की डेट में मैं एफ टेन इस्लामाबाद से एफ इलेवन इस्लामाबाद से ईजिली ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स कम्यूट करके मैं साइट पर जा सकता हूँ और इतने ही टाइम में वापस आ सकता हूँ। पहले capital smart city अगर देखते थे आप तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था कि आप capital smart city के इंटरचेंज से एक्सेस तो ले सकते थे, लेकिन एग्जिट लेने के लिए आपको दोबारा चक्री इंटरचेंज जाना पड़ता था जो कि छब्बीस किलोमीटर आगे है और इतना ही एरिया आपको वापस आना पड़ता था छब्बीस किलोमीटर, तो बावन किलोमीटर का एक्स्ट्रा सफ़र जो था वो कट हो गया है। ये रीजंस हैं कि इंटरचेंज की वजह से smart city की साइड पे एक्सेस आसान हुई है, ये पहला पॉइंट है। लेकिन इसकी एक्सेस आसान होने के साथ साथ अभी तक वहाँ पे एम टैग ऑपरेशनल नहीं हुए। पंद्रह जून के बाद capital smart city की साइट पे जब एम टैग्स ऑपरेशनल हो जाएंगे तो ये जो नंबर है रेजिडेंट का वहाँ पे जाने का या विजिटर्स का वहाँ पे जाने का, इसमें खातिर ख्वाह इजाफा होगा। वो कैसे, मैं उसकी एग्जांपल भी कोट करता हूँ। फॉर एग्जांपल कि right now M two motorway पे जो डेली के कम्यूट है या गाड़ियों का कम्यूट है डेली का, वो अप्रॉक्सीमेट फोर हंड्रेड थाउजेंड है, यानी चार लाख गाड़ियों का वहाँ पे से डेली से कम्यूट होता है। अगर आप टेन परसेंट भी ऐसे इंडिविजुअल्स को देखें कि जो capital smart city की साइट पे एंटर होते हैं तो अप्रॉक्सीमेट चालीस हज़ार गाड़ियाँ capital smart city की साइट पे एंटर होंगी। तो जो चीज़ ज़्यादा विजिबल होगी, ज़्यादा दिखती है, वो ज़्यादा बिकती है, इससे capital smart city की डिमांड में इजाफा होगा। अगर मैं पर कार दो इंडिविजुअल भी लगाऊं, किसी गाड़ी में एक है किसी में चार हैं, तो हम एवरेज आउट करते हैं दो इंडिविजुअल्स, तो दो इंडिविजुअल्स अगर साइट पर जा रहे हैं तो पर डे अगर देखें तो अस्सी, सत्तर से अस्सी हज़ार लोगों का फुटफॉल जब वहाँ पे मिलेगा तो capital smart city की डिमांड में इजाफा होगा। अब अगले पॉइंट पे आते हैं कि इसमें ड्यूरेशन कितनी लगेगी, टाइम कितना लगेगा। अब capital smart city की जो इंटरचेंज है वो आम जो इंडिविजुअल है उसको पता भी नहीं है capital smart city इंडिविजुअल का। जो रियल एस्टेट का काम करते हैं, जो capital smart city से वाकिफ़ हैं, जो capital smart city में इन्वेस्ट कर चुके हैं, सिर्फ उन्हीं मेंबरान को अभी तक इस इंटरचेंज का पता है। याद रहे ये अभी तक टेम्प्रेरी एग्जिट है और टेम्प्रेरी एंट्रेंस है। इसकी परमानेंट एंट्रेंस और एग्जिट जो है उसके लिए मोटरवे के ऊपर प्रॉपर ब्रिजेस बनने हैं, अंडरपासेस बनने हैं, उस पर कंस्ट्रक्शन का आगाज़ जो है वो अगले एक महीने के अंदर हो जाएगा। तो जब वो कंप्लीट होगा उसके बाद आम मेम्बरान के जो फ्लो है यहाँ पे वो ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि इंटरचेंज की विजिबिलिटी मिल जाएगी। अभी इंटरचेंज की विजिबिलिटी सिर्फ इतनी है कि एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट पे स्ट्रीट लाइट्स लगी हैं और टू लेन्स की एक्स्ट्रा सर्विस रोड ऐड कर दी गई है, जिससे आपको आइडिया हो जाता है कि capital smart city का इंटरचेंज जो है इस पॉइंट पर एग्जिस्ट करता है, जो कि मंदवाल ब्रिज से एग्जिस्टेंस बिल्कुल साथ है, एडजस्टेंट है, और अपोजिट साइड पर देखें तो वहाँ पर आपको overseas prime टू के साथ एडजस्टेंट है। तो ये इंटरचेंज की आज की डेट में हकीकत है। अब वो मेम्बरान जिन्होंने capital smart में इन्वेस्ट किया वो कितने टाइम में अपनी इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न हासिल कर पाएंगे, अगर हम आज की डेट से कंपैरिजन देखते हैं। प्रीवियसली जिन मेम्बरान ने इन्वेस्ट किया उन मेम्बरान में कुछ को बेनिफिट हुआ, कुछ को लॉस हुआ। बेनिफिट वाले वो मेम्बरान हैं जिन्होंने सस्ता प्लॉट खरीदा, डेवलप हो गया जल्दी, पोजेशनेबल हो गया और उनको उस पर रिटर्न्स अच्छे मिले। नुकसान वाले वो मेम्बरान हैं जिन्होंने प्लॉट खरीदा लेकिन प्लॉट आज तक डेवलप नहीं हो सका, तो उन मेम्बरान को अभी तक लॉस हुआ है। अगर एक्सचेंज रेट को देखें तो पचास से साठ परसेंट, अगर इन जनरल पाकिस्तानी वैल्यू में देखें तो आज की डेट में फाइल वैसे भी माइनस में है, तो उन लोगों को अभी तक नुकसान ही नुकसान हुआ है, कोई बेनिफिट पास नहीं हुआ। अब अगले एक साल की तीन सौ पैंसठ दिन ड्यूरेशन को देखते हैं। अगर हम तीन सौ पैंसठ दिन को देखें जो अगले एक साल हैं उसमें कैपिटल स्मार्ट में फुटफॉल का जब इजाफा होगा तो डेफिनेटली विजिटर्स की तादाद की वजह से वहाँ पे जब लोग ज़्यादा विजिट करेंगे, ज़्यादा डिमांड देखेंगे, वहाँ पे ज़्यादा विजिट की वजह से ज़्यादा डिमांड क्रिएट होगी, क्योंकि capital smart के पास वो ऐसे चीदा चीदा पॉइंट्स हैं कि जिसकी वजह से डिमांड में इजाफा होगा। पहला पॉइंट आपके 400 फुट की रोड है, दूसरा पॉइंट साइड पे ऑलरेडी इतने villa, school, colleges, hospital, university, इनका बनना, पार्क्स का बनना, गोल्फ कोर्स का बनना, ये तमाम चीज़ें हैं, ये लवाजमात हैं जिसकी वजह से डिमांड में इजाफा हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि जब साइट पे विजिटर्स ज़्यादा होंगे तो इसका डिमांड में इजाफा होगा। इसके लिए minimum duration, minimum minimum duration जो होगी वो तीन सौ पैंसठ दिन या एक साल की होगी, सब्जेक्ट टू कि मैनेजमेंट की तरफ से या सेल्स पार्टनर की तरफ से या इंडिविजुअली इसको कितना हाईलाइट किया जाता है, ये उस बात से ताल्लुक़ रखती है। क्योंकि अगर मैनेजमेंट की तरफ से अभी जैसे Interchange Operational हुआ है, अभी तक कोई बहुत बड़ा इवेंट साइट पर नहीं किया गया, इस इवेंट की ज़रूरत है साइट पे। जैसे कुछ छोटे इवेंट्स हुए हैं, क्रिकेट का टूर्नामेंट हुआ था, फुटबॉल का टूर्नामेंट हुआ था, जिसको आप देखते हैं तो आपको मुख्तलिफ पिक्चर्स मिल जाएंगी उसकी, जहाँ पे साइट पे आम इंडिविजुअल्स को इसका नहीं पता, क्लब क्रिकेट और इसके साथ साथ फुटबॉल, जो क्लब फुटबॉल है, इनके मैचेस का। जब इस तरह के इवेंट पब्लिसाइज किए जाएंगे, इनकी पब्लिसिटी की जाएगी, तो डेफिनेटली इसमें बहुत ज़्यादा फुटफॉल में इजाफा होगा। सेकेंड is कि आप देखते हैं कि मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पे डिफरेंट इवेंट्स करवाए जाएँ, जैसे स्प्रिंग फेस्टिवल हो गया, कोक फेस्ट हो गया या डिफरेंट कंसर्ट्स हो गए, इसकी वजह से आम पब्लिक को इस तरफ जाने में काफ़ी आसानी होगी। अब मैं अपने आप को एग्जांपल रख के देखता हूँ कि मैं जो मंथली तीन से चार दफ़ा विजिट करता था capital smart city की साइट को for the sake of videos या वैसे विजिट के लिए, आज की डेट में मैं हफ्ते में से तीन से चार दफ़ा जा पा रहा हूँ, because उसमें डिस्टेंस में बहुत ज़्यादा खातिर ख्वाह कमी हुई है। जब रेगुलरली लोग वहाँ पर जाना शुरू करेंगे तो लोगों का अंदाज़ा होगा कि capital smart city इतना शहर से दूर नहीं है जितना हम अज्यूम करते हैं। राइट now किसी भी इंडिविजुअल से कहें capital smart city आपने विजिट किया हुआ है तो अस्सी परसेंट लोग वो हैं जिन्होंने capital smart city में इन्वेस्ट किया हुआ है, जिन्होंने साइट देखी नहीं है। वो अक्सर वीडियोस की मदद से या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स की मदद से वो देख तो लेते हैं capital smart city कहाँ पे है, but actual on ground visit जो है वो बहुत कम है। तो जब मोटरवे का जब एम टैग ऑपरेशनल होंगी तो नंबर वन विजिट्स बढ़ेंगे। नंबर टू मैनेजमेंट का क्या किरदार होना चाहिए कि साइट पर ज़्यादा से ज़्यादा इवेंट्स करवाए जाने चाहिए, जिसकी वजह से जनरल पब्लिक इस्लामाबाद के बाद ही अराउंड सिक्स टू सेवन मिलियन की है पिंडी इस्लामाबाद की मिला के। जब इसमें से कुछ लोग जाकर साइट की विजिट्स करेंगे तो डेफिनेटली वर्ड ऑफ माउथ एक बहुत बड़ी पावर होती है। यानी कि आप देखते हैं, किसी को बताते हैं, किसी रिश्तेदार को जो ओवरसीज़ रहता है कि हाँ न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट से पाँच मिनट की ड्राइव पे है, इनका अपना इंटरचेंज है, ट्वेंटी लेन का मेन रोड है, तीन गर्ल्स कॉलेज बन रहे हैं, तीन बॉयज़ कॉलेजेस बन रहे हैं, यूनिवर्सिटी बन रही है, पार्क्स बन रहे हैं, गोल्फ कोर्स बन गया हुआ है वहाँ पे, और बहुत सारे विलास बन गए हुए हैं। जब वो वर्ड ऑफ माउथ से बताएंगे लोगों को तो उसके बाद capital smart city की डिमांड में इजाफा होगा। अनटिल और अनलेस ये चीज़ें नहीं होती, capital smart city की डिमांड में अर्जेंटली इजाफा नहीं होगा। तो मैंने एक साल की विंडो इसलिए क्रिएट की है कि आमतौर पे इतना टाइम लगता है लोगों को ऐसी इंफॉर्मेशन अब्जॉर्ब करने में, ऐसी इंफॉर्मेशन कंज्यूम करने में। जब वो ये इंफॉर्मेशन कंज्यूम करेंगे, आगे पास ऑन करेंगे, तो डेफिनेटली उसके बाद फुटफॉल बढ़ेगा, फुटफॉल बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ेगी। जैसे कि उर्दू की मशहूर कहावत है, जो दिखता है वो बिकता है। तो ये रीज़न है capital smart city में आपको अर्जेंटली इस पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट्स देखने को नहीं मिलेंगे, बट कमो बेश एक साल के ड्यूरेशन में आपको यहाँ पे अच्छे प्रॉफिट्स देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करते हैं capital smart city की मैनेजमेंट इस चीज़ को देखे और इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट करे। डीलर्स को कहे वहाँ पे इवेंट करवाए जाएँ, सेल्स पार्टनर के इवेंट्स हो वहाँ पे, उसके साथ साथ मैनेजमेंट के अपने इवेंट्स हों, छोटे कंसर्ट्स हों, स्प्रिंग फेस्टिवल हो, ऑटम फेस्टिवल हो, उसके साथ साथ आपकी डिफरेंट मतलब बहुत से फूड फेस्टिवल हो सकते हैं। आप इस्लामाबाद पिंडी में देखें, सर्दियों के आगाज़ में या सर्दियों के गर्मियों के इख्तिताम पे आप अक्सर इवेंट्स देखते हैं कि फ़लाँ जगह पे फूड फेस्ट हो रहा है, फ़लाँ जगह पे कंसर्ट हो रहा है, फ़लाँ जगह पे डिफरेंट इवेंट्स हो रहे हैं। ऐसे इवेंट्स को इस्लामाबाद डाउनटाउन से उठा के वहाँ पे करवाया जाए, क्योंकि आपके पास एक बहुत बड़ा सिटी है जो आज की डेट में ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है। सत्तर से अस्सी हज़ार कनाल का रकबा दस हज़ार एकड़ बनता है। दस हज़ार एकड़ का इस्लामाबाद पिंडी से अगर आप सिर्फ इस्लामाबाद का एरिया देखें जो ऑफिशियल सी डी ए का एरिया है, तो एक लाख तैंतीस हज़ार दो सौ कनाल। तो इस्लामाबाद का ऑफिशियल सी डी ए के एरिया का आप पाँच सालों में जो उन्नीस सौ अट्ठावन में इस्लामाबाद दारुल हुकूमत बना है, एक लाख तैंतीस हज़ार दो सौ कनाल पे पहुंचा है, उसके आपने हाफ से बल्कि सेवेंटी परसेंट का मार्क क्रॉस कर लिया हुआ है, अस्सी हज़ार कनाल डिलीवर करके इंटरचेंज भी लेके। तो इस चीज़ को पब्लिक को हाईलाइट भी करें। इस चीज़ को जब तक हाईलाइट नहीं करेंगे मार्केटिंग में ये बहुत बड़ी फ्लॉ है, कमज़ोरी है कि इस चीज़ को हाईलाइट नहीं किया जाता। मैं किसी और वीडियो में एग्जांपल दे दूंगा कि छोटे छोटे हज़ार हज़ार कनाल के प्रोजेक्ट, पाँच पाँच सौ कनाल के प्रोजेक्ट, दो दो हज़ार कनाल के प्रोजेक्ट इतनी मार्केटिंग करते हैं, इतना पैसा स्पेंड करते हैं मार्केटिंग पे कि उनकी प्रोडक्ट बहुत बड़ी वैल्यू ले जाती है। और यहाँ पे जो एक्चुअल ऑन ग्राउंड प्रोजेक्ट है बहुत बड़ी वैल्यू रखती है, बहुत बड़ी उसकी अपनी जो है डिलीवरी है ज़मीन पे, उसको हाईलाइट नहीं किया जाता। मेरे ख्याल में ये फ्लॉ है, इस फ्लॉ को दूर होना चाहिए ताकि इस फ्लॉ के दूर होने के बाद एंड कंज्यूमर्स को इसका मैक्सिमम बेनिफिट जो है वो पास हो सके। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के बारे में मालूमात चाहिए हो तो देखे नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।